शंकर सेना द्वारा हाथरस घटना को लेकर श्री करौली शंकर महादेव गुरु ने सरसैया घाट पर शांति पाठ, हवन व पूजन का कार्यक्रम आयोजित किया गया। हाथरस के सिकंदराराऊ में बीते मंगलवार को सैकड़ों लोगों के लिए अमंगल रहा। दरअसल सिकंदराराऊ कस्बे के फुलरई गांव में सत्संग चल रहा था, जिसमें लाखों लोग आए हुए थे। भरी गर्मी में सत्संग सुनने पहुंचे लोगों ने कल्पना भी नहीं की थी। उनमें से कुछ लोगों के लिए ये आखिरी सत्संग बन जाएगा। यूपी के हाथरस में हुए इस हादसे में काफी लोगों की मौत हो गई, जबकि दर्जनों लोग जिंदगी मौत के बीच जंग लड़ रहे हैं। हाथरस में हुए दुखद हादसे में अपनी जान गंवाने वाली पुण्य आत्माओं की शांति तथा हादसे में घायल लोगों के जल्द स्वास्थ्य लाभ के लिए परम पूज्य करौली शंकर महादेव व शंकर सेना द्वारा सरसैया घाट पर शांति पाठ, हवन व पूजन किया, जिसमें स्वामी मनोजानंद जी व संत समाज की गरिमामयी उपस्थिति में सबने मिलकर मृत आत्माओं की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करी। कार्यक्रम में शंकर सेना के अध्यक्ष सुबोध चोपड़ा, अमित शास्त्री, डॉ उदितानंद ब्रह्मचारी, आचार्य गिरजा शंकर दास, उमा शंकर रमन, सुधीर दास, आयुष, रवि प्रताप सिंह आदि उपस्थित रहे।
ये दो दिन पहले जो हाथरस में घटना हुई है, दर्दनाक घटना उसको कहेंगे, हृदय विदारक घटना कहेंगे कि मतलब सौ दो सौ लोगों की वहाँ पे जान चली गई और शासन प्रशासन की भी लापरवाही से कुछ हुआ है। जो एक समागम था, साकार हरि विश्वहरि कोई बाबा है, उनका साकार हरि, उनका समागम था और ये लापरवाही से जो जान गई है उन्हीं के अब दिवंगत आत्माओं की शांति के लिए ये यहाँ पे हवन, हमारे महादेव करौली शंकर महादेव के कृपा से ये हवन और उनके शांति पाठ रखा गया था। इसीलिए सभी लोगों ने आज श्रद्धांजलि देकर और शांति पाठ का प्रोग्राम किया।
हम सारे लोगों को ज्ञात है कि अब से दो दिन पूर्व हमारे हाथरस में एक सनातन के कार्यक्रम में 121 हमारे माताएं, भाई, बच्चे ईश्वर को प्यारे हो गए थे। आज उन्हीं सारी मृतात्माओं की शांति के लिए हमारे परम पूज्य श्री करौली शंकर महादेव जो हमारे गुरु जी हैं, उनके आदेशानुसार शंकर सेना ने माँ गंगा के तट पर एक शांति पाठ और उनको भावपूर्ण श्रद्धांजलि देने का कार्यक्रम रखा था। आज हम सब लोगों ने उन सारे मृत आत्माओं की शांति के लिए एक भावपूर्ण तरीके से अपनी श्रद्धांजलि दी है और संकल्प प्रार्थना की है माँ गंगा की जल को लेकर। और हम सब कामना करते हैं कि जो हमारे भाई बहन घायल हैं उनको ईश्वर और माँ गंगा शीघ्र स्वस्थ करे और उनके जो हमारे दुखी परिवार हैं उनको सुख समृद्धि दे। और एक बात और कहना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे संत समाज के लोग हैं, ये सनातन को बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। कृपया मीडिया के लोग प्रशासन की खामियों को उजागर करें कि जो प्रशासन ने जब हम अनुमति ली गई थी अस्सी हज़ार के लोगों की तो उस प्रकार की समुचित व्यवस्था उन्होंने नहीं की थी। इस प्रकार के हादसे निश्चित रूप से प्रशासन की कमी और दोषपूर्ण व्यवस्था के कारण होते हैं। कृपया हमारे मीडिया के साथ ही इन चीज़ों को भी उजागर करें। हम सारे लोग सनातन और हिंदुत्व को बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं और आगे भी ऐसे ही करते रहेंगे। ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि ऐसे दुखद हादसों से हम लोगों को बचावे और हम सबको अपने मार्ग में बढ़ने की शक्ति और संकल्प दें।
UP 78 India news channel से रितेश कुमार।